पतंजली विश्व विद्याले के प्रथम दीक्छान समारो में प्रमुक रूप से उपस्तित उत्राखंड के राजपाल लेटिनेंट जनरल गुर्मीट सिंग जी मुख मंत्री स्री कुशकर सिंग धामी जी शिक्छा मंत्री डक्टर धन सिंग रावत जी विश्व विद्याले के कुलादी पती स्वामी राम देव जी कुलपती आचार वालकस्म जी संकाय अध्यक्षा एवं कुलानु सासिका साधवी डक्टर देव प्रिया जी अन्य गर्मान अतितियों शिक्षगर्ण अधिकारीगर्ण अविवाग को और प्यारे विद्यार्थियों तथा देवियों और सज्जनु इस समारोह में पतंजली परिवार के उत्साही सदस्यों के बीच आकर मुझे अतियन्त प्रसन्यता हो रही है और ऐसा लगता है कि ये उत्साह जब से देख्षान समारोह प्रारंब हुआ है और जब तक समाप्त नहीं होगा तब तक ये उत्साह ऐसाही बना रहे गा इस देख्षान समारोह के लिए मुझे अप्रेल के महिने में आने का कारक्रम बना था परन्तु कोविट महामारी के कारण ऐसे सभी कारकमों को इस्थागित करना पड़ा आज समारोह में आकर मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि एक अच्छा कार जो अधूरा रह गया था वो अज पूरा हो रहा है वो अधूरा कार मात्र पूरा ही नहीं हो रहा है बलकि स्वस्त और उत्साह भरे बाता बढ़न में आज सबसे पहले में देख्चान समारोह में पुरसकार प्राप्त करने वाले चात्र चात्राओं तथा इसना तक इसनातकोत्तर और पीएशदी की उपाधियां प्राप्त करने वाले सभी विद्यार्थियों को हारदिक पधाई देता देव भूमी उत्राखंड में आना हर किसी के लिए सवभागी की बात होती है हरी द्वार का हमारी भारतिय परंपरा में एक बिसेश महातुरा है हरी द्वार को हर द्वार भी कहा जाता है हरी यानि विष्णू और हर यानि शिव इस प्रकार हरी द्वार भगवान विष्णू और महादेव संकर दोनों की पावनिस्थली में प्रवेश का द्वार है और इससे भी बढ़कर यहां की पावन धर्ती पर रहने का और शिक्छा प्राप्त करने का अवसर मिलना आप सभी विध्यारतियों के लिए बड़ी सवभागे की बात है इस विष्व विध्याले के कुलादीपती स्वामी रामदेव जी ने योग की लोकप्रीता को बढ़ाने में अपना अभूत पूर योगदान दिया है जन सामान को भी योगा भ्याद से जोड कर उन्होंने अनगिनत लोगों का कल्यार किया है दस और पंद्रे बर्स पूर्ग हम लोग देखते थे कि भारत में योग को एक तपस्या माना जाता था और ऐसा सोचते थे लोग कि योग वही कर सकता है जो सन्यासी होगा जिसने घर ग्रेश्ती छोड़ दी होगी और जो सादू संथ होगा और मुझे लगता है कि इस दोरान स्वामे रामदेव जी ने योग की परिभासा को बदल दिया आज हर विक्ति वो चाहे ट्रेन में सफर कर रहा हो चाहे रेलवे स्टेशन पर वेटिंग रूम में बैठा इंतिजार कर रहा हो या अन्न कही है उसको कभी कभी आप लोगों ने ध्यान से देखा होगा तो वो या तो अनुलोम बिलोम में लगा होगा या कपाल भाती में लगा क्यारे विद्यार्थियो भारत सरकार के प्रियासों से संयुक्त राष्ट्र संग द्वारा सन 2015 में प्रतिवर्स 21 जून को अंतर राष्ट्री योग दिवस के रूप में मनाने का निर्ने लिया गया थे ऐसे प्रियासों के परणाम सुरूप सन 2016 में योग को युनस्को द्वारा विश्व की अमूर्त सांस्कृतिक धरोवर की सूची में सामिल किया गया थे कुछ लोग ये गलत धारना भी रखते हैं कि योग किसी पंथ या संप्रदाय बिसेश से संबध है ऐसा बिलकुल नहीं है सही मायनों में योग तो सरीर और मन को स्वस्त रखने तथा उच्चतर लक्षियों को प्राप्त करने की एक पद्धती है इसलिए योग को विश्व के हर छेत्र और विचार धारा के लोगों ने अपनाया है 21 जून 2018 को मैंने अपनी विदेश यात्रा के दौरान सूरी नाम मैं उस दिन सूरी नाम में था सूरी नाम के ततकालीन राश्टपतित था वहां के लोगों के साथ अंतर राश्टी योग दिबस मनाया था और ऐसा कहा गया कि शायद वो एक मात्र इतिहास का ऐसा दिन था जिस दिन दो राश्ट्र के राश्टपतियों ने एक साथ मिल करके योग दिबस का सेलिब्रेशन किया संयोग से मैं उसक अगले दिन क्यूबा पऊचा और हम सब लोग जानते हैं कि क्यूबाạtर एक समयवादी देश हैं, एक मझनता है कि समयवादी देश आर्था वो योग को मनता नहीं देते और कर अर्थाथ इसको मानतें हैं कि यह किसी संपर्दा या अ पंत शे इसका इसलिए मानते भी नहीं लेकिन क्यूबा के लोगों ने भी अंतर राश्टी योग दिवस मनाने के लिए समारो आयुजित किया और जिस समय में क्यूबा के राश्ट्रपती जी के साथ एक जो एस्टेट बैंक्विट दिया जाता एक परंपरा है उस समय जब मैं उनके साथ बैठा हुआ था तो उन्होंने अपनी बात कही कि वो भी उसका ब्यास करते है योग का और जब उनने पूछा कि एक्स्लेंशी हाव डु र्याक्टिस योगा तो उनका एक बहुत संक्खेप में उन्होंने इस प्राकार से हम सब लोग जानते हैं की यहा destrułości क declare Kṛṣṇa师ि गा जेल को इस प्राकार इस प्राकार से कालिट योगा उसके पस्चात मैंने भारत सरकार को सुजाव दिया और उस वाजवाव के अनुसार क्यूबा के राश्ट्रपती को यहां से एक हमने ट्रेंड प्रिशिक्षित योग योग सिक्षक उसकी बिवस्था की अंग्रेजी में उनको हमने लिट्रेचर भिजवाया औ और बाद में उनका एक थैंक्स लेटर भी आया कि मुझे इन सारी जो विवस्था की उसके लिए मैं भारत का धन्नवादी और उन्होंने अन्त में एक बात और कही थी उन्होंने का था अंग्रेजी में का था कि योगा इस बेस्ट गिफ्ट देट इंडिया हैस गिवन तो इन्टायर हुमेलिटी इसके अत्रिक्त में एक जानकारी और भी साजा करना चाहता हूं मुझे बताया गया है कि अरब योग फाउंडेशन की संस्थापक सूस्री नौफ मारवाई को हाल ही में सौदी अरब कंट्री ने सौदी अरब सरकार ने योग के प्रचार प्रसार की विशेश जिम्मेदारी दी है सौस्री मारवाई को दो हजार अठारा में योग के छेत्र में उनके विशेश योगदान के लिए राश्ट्पती भवन में मुझे पदमिस्री से सम्मानित करने का आउसर प्राप्थ हुआ था मैं मानता हूँ कि योग सब के लिए है और योग सब का है पतंजली विश्व विद्याले द्वारा जो प्रयास किये जा रहे हैं उनसे भारतिय ज्ञान विज्ञान विशेश कर आयरवेद तथा योग को आधुनिक परिपेक्ष में विश्व पतल पर गौरवसाली स्थान में सहायता मिलेगी एक अध्यान के अनुसार अठारवी सताबदी तक विश्व की अर्थ विवस्ता में भारत का योगदान एक चोथ्याई से अधिक था यह उलेखनी है कि उस समय हमारे देश में हजारों गुरुकुल विद्दमान थे और सेकनों उच्छी सिक्षन संस्थ प्राचिव विद्याओं में पठन पाठन एवं अनुसंधान कर रहे थे भारस्त की प्राचीन ज्यान परंपरा का सम्मान विश्व समुदाय द्वारा किया जाता है मैंने अपनी विदेश यात्राओं के दौरान देखा है कि अनेक देशों में भारतिये विशयों से आरी परंपरा की प्रासंगिक ज्यान राची को जोडते हुए भारत को नालिज सुपर पावर बनाने का जो लक्ष रास्ट्रिये सिक्षा नीती ने निर्धारित किया है उस मार्ग पर पतंजली विश्व विद्याले अग्रसर है आपके विश्व विद्याले के कुल गीत म इस सिक्षण संस्थान का वर्णन पूरा संस्कृति और नव यूग का प्रतिस्थान के रूप में किया गया है जो सर्वता सार्थार्थ है परंपरावा आधुनिक्ता के संगम के इस प्रियाज के लिए मैं आप सभी की सरहना करता हूँ प्रिये विद्यार्थियों आपके सिक्षण संस्थान में स्वदेशी उद्यमिता और रोजगार के साधनों को बढ़ावा देने की सोच पर आधारित सिक्षा द्वारा भावी पीडी को राष्ट निर्मार के लिए तैयार किया जा रहा है मुझे ये देखकर प्रसंदता होती है कि पतंजली सम्हू के संस्थानों में भारतियता पर आधारित उद्यमों और उद्यम पर आधारित भारतियता का विकास हो रहा है आज से लगबग तीन हजार बर्स पहले अथ योगान सासनम इन दो सरल सब्दों से आरंब करके महरसी पतंजली ने छोटे-छोटे सार गर्वित वाक्यों के माध्यम से योग विज्ञान के विशे में उपलब्द समस्त जानकारी को जिस परकार एक सूत्र में पिरोया वे स अऊचे विश्व समधाय को भारत का उपोहार है ऐसे महरसी पतंजली के नाम पर इस्थापित विश्व विधियार्थियूँ को समग्र विक्धित्तु यवमचरित्र का आदर्स प्रुस्तुत करना है हमारी परंपरा में विधियार्थियों को सलाह दी जाती है कि आर्थात स्वाध्याय में प्रमाद मत करो संस्कृत भाषा में सारीरिक सिथिलता के लिए आलस तथा मांसिक सिथिलता के लिए प्रमाद सब्द का प्रयोग किया जाता है आलस और प्रमाद को त्याग कर आप सब योग परंपरा में उलिखित अन्यमे कोस, मनों मे कोस और प्राण मे कोस की सुचता हय तु सचेत रहेंगे और विज्यान मे कोस और आनंद मे कोस तक की आंतरिक यात्रा पूरी करने की मातवा कांछा के साथ आगे बढ़ते रहेंगे ऐसा मेरा विश्वास हो सवभाग्य से इस विश्विद्याले में आप सबको सुयोग आचारियों का मार्क दर्सन उपलब्ध है योग पर आधारित जीवन पद्धती व्यक्ति को संबेदन सील भी बनाती है पतंजली विश्व विद्याले के आप सबी विद्यार्थियों से यह अपेक्छा भी की जाती है कि करोना और सेवा के आवदर्सों को आप अपने आचरन में ढालकर समाज सेवा करते रहेंगे करोना और सेवा के अधबुत उदाहरन हमारे देश बासियों ने कुरोना का सामना करने के दोरान पृस्तुत किये कुरोना महामारी के साथ मानो समुदाय का संगर्स अभी जारी है यह उलेखनी है कि हमारे सभी देश बासियों ने खासकर कुरोना वारियर्स ने बड़े उत्सा और कुसलता से इस महामारी की चुनोती का सामना किया आज हम गर्व के साथ ये कह सकते हैं कि हमारा देश विष्व के उन थोड़े से देशों में है जिन्नों ने न सिर्फ कुरोना के मरीजों की प्रभावी देख भाल की है अपी तु इस बीमारी से बचाओ है तु वैक्सीन का भी उत्पादन किया है हमारे देश में विष्व का सबसे बड़ा टीका करण अवियान सफलता पूरवक चल रहा है प्रियविद्यार्थयोग आधुनिक चिकित्सा विज्ञान ने अनेक उपकरणों की साहता से चिकित्सा के छेत्र में अदभुत प्रगती की है अईरवेद्य तथा योग विज्ञान ने स्रस्टी द्वारा विक्सित सर्वश्रेष्ण उपकरण अरथात मानव शरीर पर गहनता से मनन और सूध किया और सरीर के माध्यम से ही रोग मुक्त और भोग मुक्त होने के परभावी मार्ग विक्सित किये स्रस्टी के साथ सामंजस पून जुडाव ही आयरवेद एवं योग सास्र का लक्ष है इस सामंजस के लिए ये भी आवस्यक है कि हम सभी प्रकृति के अनुरूप जीवन सहली को अपनाएं तथा प्राकृतिक नियमों का उलंगन ना करें प्रकृति के साथ सामंजस स्थापित करना तथा प्राकृतिक उत्पादों का प्रियोग करना हम सभी के लिए लाब दायक सिद्ध होगा देवियों और सज्जनों मुझे बताया गया है कि पतनचली विश्व विद्याले में अंतरराश्टी विद्यार्थियों के लिए एक विशेश सेल का गठन किया गया है मुझे प्रसंचता है कि इस पहल दवारा हमारे देश की ज्ञान परंपरा को संपूण विश्व में प्रसारित किया जा सकेगा, मुझे ये भी बताया गया है कि अन्य देशों से भी विद्यार्थियों का अब इस विश्व विद्यालय में आना सुरू हो गया है। मैं आशा करता हूं कि भविस्व में विदेश से आने वाले विद्यार्थियों की संख्या में ब्रद्धी होगी ऐसी विदेशी विद्यार्थियों के माध्यम से हम भारती मूलियों और संस्कारों का विस्व भर में प्रिचार प्रसार कर सकेंगे यह 21 सदी के लिए नए भारत के उदय में पतंजली विश्व विद्याले का विसेश योगदान होगा आज जब हम अजादी का अमरत महुत्सो मना रहे हैं तब हमें अपने ऐसे विश्व विद्याले और सिक्षन संस्थानों को और भी अधिक प्रोच्छाहन देना चाहिए जो हमारी संस्कृती को आधुनिक परिपेक्ष में नई उर्जा परदान कर रहे हैं इस थापना के बाद की अल-पवदी में ही पतंजली विश्व विश्व विद्याले ने जो लबदियां प्राप्त की हैं उसके लिए में इस विश्व विद्याले के वर्तमान एवं पूरवर्ती सिक्षकों, विद्यार्थियों और विवस थापकों को हार्दिक बदाई द मुझे बताया गया है कि आज जिन विद्ध्यार्थियों को उपाधिया प्रदान की गई है उन विद्ध्यार्थियों में हमारी बेटियों की संख्या लगबग 60 पृत्सत है और बेटों की संख्या 40 पृत्सत है बिद्ध्याले में भी है जो चात्र सिक्षा प्राप्त कर रहे हैं उन में भी चात्रों की अपेक्षा बेटियों की संख्या अधिक है यह प्रसन्नता की बात है कि परमपरा पराधारित भारतिय परमपरा पराधारित आधुनिक सिक्षा का विस्तार करने में हमारी बेटियां अग्रणी भूम का निभा रही हैं मुझे विश्वास है कि आप सभी चात्राओं में से हमारी बेटियों में से आधुनिक युक्की गारगी मैत्रेई अपाला रोमसा लोपा मुद्रा निकलेंगी जो भारतिय मनीशा और समाज की सेश्वता को विश्व पटल पर स्थापित करेंगे अंत में एक बार फिर मैं आप सब को पतंजली विश्व विद्याले के दीक्छान समारो की हार्दिक बधाई देता हूँ और सभी के उज्वल भविश्व की मंगल कामना करता हूँ